हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? I hope you all are doing great. या जैसे कि हम लोग जानते हैं कि आप लोगों की बोर्ड एग्जाम्स की डेट शीट आ चुकी है और अब ये बहुत ही ज़्यादा हाई टाइम आप लोगों के लिए। ये जो आपके लास्ट के टू मंथ्स है, इसमें आप लोगों को बहुत ज़्यादा अपने एफर्ट्स डालने होंगे ताकि एक अच्छा आउटपुट आप लोगों के लिए निकल के आए। तो कुछ मैं आप लोगों को आज STRATEGIES बताता हूँ जिनसे जो आपका स्कोर है COMMERCE CLASS 12 के बच्चों का वो डेफिनेटली इंप्रूव होगा। So my name is Harsh Thapar, I am a commerce graduated teacher and let's start. देखो लास्ट के टू मंथ्स में ना जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है वो होता है आपने कितने सैंपल पेपर सॉल्व किए हैं। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स मेरे से पूछे थे कि सर 2023 बोर्ड एग्जाम्स के लिए कौन सा सैंपल पेपर बेस्ट रहेगा। तो बच्चों मैंने काफ़ी सारे सैंपल पेपर्स को देखा है, क्वेश्चंस को पढ़ा है, समझा है, पैटर्न के अकॉर्डिंग देखा है और जो मुझे सबसे सही लगा है वो है Oswal Gurukul का 36 Sample Question Papers. इसके अंदर आप लोग के सारे सब्जेक्ट्स इंक्लूडेड है, English, physical education, computer science, maths, accounts, economics, business studies, हर एक सब्जेक्ट इसमें आपका इंक्लूडेड है और नए पैटर्न के अकॉर्डिंगली इसमें सैंपल पेपर्स है। मैं आपको दिखाता हूँ। देखो जैसे अगर आप लोग English का देखोगे तो English के सैंपल पेपर में सब चीज़ें आपको, जैसे आपका बोर्ड एग्जाम में पेपर आने वाला है ना, वही सेम पैटर्न यहाँ पे आप लोग का रखा गया है। ठीक है, जैसे आप लोग रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन के क्वेश्चंस करते हो, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन के क्वेश्चंस को पहले रखा गया है, एक्सप्लेनेटरी आंसर्स है इसके अंदर ना। मैंने बाकी सारे सैंपल पेपर्स देखे, उनमें एक्सप्लेनेटरी आंसर्स नहीं थे, लेकिन Oswal Gurukul के इस सैंपल पेपर में सारे आंसर्स एक्सप्लेनेटरी है। ऐसा नहीं सिर्फ आपको आंसर दिया है, आपके आंसर्स को एक्सप्लेन भी करा गया है ताकि आप लोग इजीली इन चीजों को समझ पाओ। ठीक है, जैसे यहाँ पे आप लोग ECONOMICS का सैंपल पेपर देखोगे, सबसे पहला जो सेक्शन होता है आप लोग के बोर्ड एग्जाम में ECONOMICS में वो होता है मैक्रो ECONOMICS का। सबसे पहला क्वेश्चन आपको यहाँ पे दिया हुआ है, read the following statements carefully. The consumption curve is an upward sloping straight line curve due to the direct relationship between income and consumption and assumption of constant MPC, marginal propensity to consume. तो बच्चों क्वेश्चन ही आता है कि क्या कंजम्पशन कर्व एक अपवर्ड स्लोपिंग कर्व है, और दूसरा इसमें स्टेटमेंट दिया क्या AD curve and consumption curve are parallel to each other. तो दो चीजें यहाँ पे पूछी गई हैं हमसे, दो स्टेटमेंट दिए, स्टेटमेंट वन और स्टेटमेंट टू। ठीक है, तो स्टेटमेंट वन में क्या लिखा था कि जो कंजम्पशन कर्व है क्या वो अपवर्ड स्लोपिंग कर्व है। तो बच्चों हाँ, अपवर्ड स्लोपिंग कर्व ही होता है, और जो एग्रीगेट डिमांड कर्व होता है वो कंजम्पशन कर्व के पैरेलल होता है। दोनों स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है, तो इसका आंसर हो गया बच्चों सी। देखो यहाँ पे सी दे रखा है और एक्सप्लेनेशन दे रखी है आपको कि क्यों सी हुआ आंसर। ठीक है, क्योंकि कंजम्पशन कर्व का जो स्लोप होता है वो अपवर्ड स्लोप इसलिए होता है क्योंकि पॉजिटिव रिलेशनशिप बिटवीन होता है इनकम और कंजम्पशन में। जैसी ही हमारी इनकम बढ़ती है हमारी कंजम्पशन भी बढ़ जाती है। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पे आपको एक एक्सप्लेनेटरी आंसर भी दे रखा है, साथ में ये भी दे रखा है कि एग्रीगेट डिमांड कर्व और कंजम्पशन का पैरेलल क्यों होता है, क्योंकि इन्वेस्टमेंट जो होती है वो ऑटोनोमस होती है, इन्वेस्टमेंट जो होती है वो ऑटोनोमस होती है, उसको फर्क नहीं पड़ता है मार्केट से। तो इसलिए क्या होता है कि जो कंजम्पशन कर्व होता है और जो एडी कर्व होता है वो पैरेलल होता है ईच अदर, दोनों के एक दूसरे के पैरेलल होता है वो। तो बच्चों इस चीज़ को ध्यान से देखो, ये बहुत सही चीज़ है, इसमें एक्सप्लेनेटरी आंसर्स भी दे रखे हैं। मैं आपको लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, आप लोग जाके इसको ले लो, बहुत सही चीज़ है ये आप लोगों के लिए। इससे आप लोगों का जो स्कोर है वो डेफिनेटली मैक्सिमाइज होगा।
ठीक है, काफ़ी सारे Sample Papers देखे मैंने और ये मुझे बेस्ट लगा उनमें से, तो आप लोग जाके इसको ले सकते हो। तो बच्चों जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा Sample पेपर सॉल्व करने हैं ताकि आप लोगों की जो एफिशिएंसी है वो इंप्रूव हो जाए। और भी चीज़ों पे आपको फोकस करना है, वो है आपका सिलेबस। सबसे पहले आप लोग अपने सिलेबस को गो थ्रू करो, देखो कौन कौन से चैप्टर आप लोग के सिलेबस में हैं, क्योंकि आप लोगों का सिलेबस इस साल रिड्यूस हो चुका था। तो रिड्यूस सिलेबस का एक बार आप लोग एनालिसिस कर लो, देख लो कौन कौन से टॉपिक हैं हमारे सिलेबस में और नहीं है। ठीक है, उसको आपको एनालिसिस करना बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो दूसरी आती है वो है जनवरी को आप लोग सबसे बड़ा मंथ बना लो अपना। जनवरी का एक एक दिन, एक एक मिनट आप लोग इस तरीके से यूज करो ताकि आपका एक भी मिनट बर्बाद ना हो। हर एक मिनट आप जस्टिफाई करोगे, इस एक मिनट मैंने ये चीज करी थी, इस एक मिनट मैंने English करी है, इस एक मिनट मैंने ECONOMICS करी है, Maths करी है, बीएसटी करी है, ACCOUNTS करी, कुछ भी करा है आपने, उसका आपके पास जस्टिफिकेशन होना जरूरी है। अपने टाइम को बिल्कुल भी बर्बाद नहीं करना है। जनवरी का महीना आप लोगों के लिए सबसे ज़्यादा क्रूशियल है, क्योंकि फैब में आप लोग के बोर्ड एग्जाम्स हैं, जनवरी में आप लोग अपनी पूरी तरीके से अपना बेस्ट दे सकते हो। आप लोग के प्रैक्टिकल्स भी होंगे जनवरी के मंथ में, मैं मानता हूँ सब चीज़ों को, लेकिन आप लोग को अपनी Studies पे भी इक्वली टाइम देना है, प्रैक्टिकल्स पे भी इक्वली टाइम देना है। ठीक है, जनवरी को सबसे बड़ा मंथ बना लो अपना। और डेली के आप लोग को दो Sample पेपर करने हैं। एक बार आप लोग की रिविजन हो जाए, डेली के दो Sample पेपर करो। क्या होता है बच्चे क्या करते हैं, रिवीजन कर लेते हैं, पढ़ लेते हैं सब चीज़ों को, लेकिन Sample पेपर सॉल्व नहीं करते हैं। अगर आप लोग Sample पेपर सॉल्व नहीं करोगे तो एकदम से जैसा आपका बोर्ड एग्जाम में पेपर आएगा आप लोग सॉल्व नहीं कर पाओगे, दिक्कत आएगी आप लोगों को, आप लोगों को क्वेश्चंस की अंडरस्टैंडिंग नहीं होगी। दिन में दो Sample पेपर बोला है, कोई भी सब्जेक्ट की कर सकते हो आप, एक English का, एक BUSINESS STUDIES का, ECONOMICS का, एक ACCOUNTS का। डेली के दो Sample पेपर करो। फैब के मंथ में आपको वैसे भी Sample पेपर से ज़्यादा सॉल्व करने हैं। फिर आता है analysis of sample paper. Sample paper solve करने का मतलब ये नहीं कि आप लोगों ने सॉल्व किया और देखा कि आप लोगों के दस नंबर आ रहे हैं, बीस नंबर आ रहे हैं, पचास नंबर आ रहे हैं, ऐसा नहीं करना है। अगर आप कोई Sample पेपर अटेम्प्ट करो एट्टी मार्क्स का घर पे अपने, तो एट्टी मार्क्स में से आपका कितना स्कोर आ रहा है, देखो आपका सपोज सिक्सटी आ रहा है या सेवेंटी आ रहा है, जो भी आपका स्कोर आ रहा है उसका रीजन चेक करो कि बाकी मार्क्स हमारे क्यों कट रहे हैं, और उस चीज को आप लोग को इंप्रूव करना है। जो मैंने आप लोगों को भी Oswal के Sample पेपर बताया उसमें एक्सप्लेनेटरी आंसर्स है, देखो कि आपकी एक्सप्लेनेशन और उनकी एक्सप्लेनेशन सेम है या नहीं है, हम लोग कहाँ गलती कर रहे हैं, वो चीज को आप लोग एनालिसिस करो। ठीक है बच्चों, और कॉन्फिडेंट रहो, किसी भी चीज को लेके परेशान होने की बात नहीं होती है। स्कोर डेफिनेटली आप लोग का मैक्सिमाइज हो जाएगा। हम लोग को अपनी तरफ से एफर्ट्स डालने होते हैं, एक बार एफर्ट्स अच्छे डल गए तो आपका डेफिनेटली रिजल्ट अच्छा ही आएगा। ठीक है बच्चों, ये सारी STRATEGIES को आपको अच्छे से फॉलो करना है। सिलेबस देख लो, अपना पैटर्न देख लो, जनवरी के महीने में ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस करो, ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन करो। डेली के मैं ज़्यादा नहीं बोल रहा आप लोगों को, लेकिन डेली के टू Sample Papers करना बहुत इंपॉर्टेंट है। उनका एनालिसिस भी करो कि आप लोगों को कहाँ गलती हो रही है। और एक चीज़ मैं आपको बताता हूँ बच्चों, आपको जब भी Sample पेपर करना है ना, तो आपको उस टाइम पे करना है जो कि आपका बोर्ड एग्जाम का टाइम रहेगा। जैसे सपोज आपका बोर्ड एग्जाम का टाइम होता है सुबह नौ से बारह, तो आप लोग Sample पेपर भी नौ से बारह ही सॉल्व करो मॉर्निंग के टाइम में, ताकि आपकी एक हैबिट बन जाए मॉर्निंग के टाइम पे क्वेश्चन पेपर को अटेम्प्ट करने की। एक बार ये हैबिट आप लोगों की बन गई तो आपको वहाँ पे एकदम से अजीब नहीं लगेगा बोर्ड एग्जाम में। तो उस चीज़ पे फोकस करो, सुबह नौ से बारह Sample पेपर अटेम्प्ट करो, देखो आप लोगों की क्या गलतियाँ हो रही है और उन चीज़ों को सही करो। Sample पेपर से बढ़िया कोई भी चीज़ नहीं है आप लोगों का स्कोर इंप्रूव कराने के लिए।
अगर फिर भी कोई दिक्कत आती है तो नीचे मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो आप लोग। तब तक के लिए all the very very best. Channel को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और साथ में लगे बेल आइकन को प्रेस कर देना। Thank you.